नश्कार दोस्तों, ये वीडियो, editorial compilation for mains का part है, आप paper-wise और topic-wise, editorial के articles की वीडियो को देख सकते हो, playlist में जाके, discussion स्टार्ट करने से पहले थोडिशी information, courses के बारे में, आप video.onlyis.in पर जाके, जिसका link नीचे description box में है, ये सारे courses जोइन कर सकते हो, political science course, current effect series, mains poster program, और अगर आपक gmail.com पर, चलिए discussion स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले important article, Indian presence के बारे में है, prison मतलब jail, आप GS paper 2 के इस topic से article को relate कर सकते हो, देखो, India में jail की खबरे तभी आती है, या तो कोई अपराधी, या फिर विचारधीन कह दी, jail तोड़ कर भाग जाता है, या फिर jail में दंगे हो जाते है या फिर किसी high profile accused की extradition की मांग इंडिया के द्वारा की जाती है, जैसे देखो, विजे मालिया अभी फिलाल UK में है, और इंडिया उनके extradition की मांग कर रहा है UK से, लेकिन विजे मालिया UK की court में ये argument दे रही है, कि इंडिया में prisons की conditions अच्छी नहीं है, jail खस्ता हलत में है इसलिए मेरा extradition इंडिया में नहीं होना चाहिए, हाल ही में जब elections चल रहे थे, तो उसमें National Crime Record Bureau के द्वारा एक report release की गई, Prison Statistics India 2016, तो इस report पर ज़्यादा चर्चा हुई नहीं क्योंकि उसमें elections का सोर ज़्यादा था, तो अभी बिल्कुल सही वक्त है इस report पर कुछ चर्च करने का, देखो इस बार जो ये report release की गई, National Crime Record Bureau के द्वारा, चुकि ये report हर साल release की जाती है, इस बार जो ये report release की गई, इसमें important demographic data नहीं है, presence में कैदियों के बारे में, जैसे देखो, हर बार जब report release की जाती थी, तो ये बताया जाता था, जो कैदी जेलों में बंध है, उ कितने आदिवासीज हैं, जैसे देखो, 2015 में, जब ये report release हुई थी, तो उस से मैं ये पता लगा था, कि जेलों में बंध जो कैदी हैं, उनमें से देखो, 55% अंडर ट्रायल पोपुलेशन तो मुसलिम्स की, दलिट्स की, और आदिवासीज की हैं, जबकि इन तीन सेक्संस क इसी टोटल पोपुलेशन हमारे देश में है 38%, समझ रहे हो, टोटल पोपुलेशन मिला के मुसलिम्स की, दलिट्स की, आदिवासीज की है 38%, लेकिन जेलों में बंध जो अंडर ट्रायल हैं, उनमें से 55% जो हैं, वो मुसलिम्स, दलिट्स और आदिवासीज हैं, ऐसी information हमें मिले थी, 2015 की रिपोर्ट में, हिरानी वाली बात वैसे ये भी है, फाइनली जो कन्विक्शन होता है, उसमें देखो, मुसलिम्स, दलिट्स और आदिवासीज की संख्या होती है 50%, तो फिर अंडर ट्रायल की संख्या इतनी ज़्यादा क्यूं? इससे तो यही पता लगता है कि पुलिस अननेसेसरी अरेश्ट कर लेती है, डिस एडवांटे सेक्शन के लोगों को, और इन सेक्शन के लोग के पास इनफ रिशोर्सीज नहीं होते, पुलिस के चुंगूल से छुडने की एक बार इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो इनके पास पैसे नहीं होते, क वैसे देखो, 2016 में ये जो रिपोर्ट रिलीज की गई है, इस रिपोर्ट से एक बात ये पता लगता है, टोटल जितने कैदी बंध हैं जेलो में, उसमें से 68% तो अंडर ट्राइल है, मतलब विचारा धीन कैदी है, अभी उनका केस चल रहा है, पूरे वर्ड में किसी भी अंडर ट्राइल्स, मतलब इतने ज़्यादा परसेंटेज ओफ अंडर ट्राइल्स किसी भी देश में देखने को नहीं मिलते हैं, तो इसका मतलब साफ तोर पर यही है, कहीं न कहीं हमारे लीगल सिस्टम में, जश्टिस सिस्टम में बहुत सारी कम्या हैं, पुलीस अननेसे समय तक और बाहर नहीं निकल पाते हैं, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, प्रिजन स्टेटेश्टिक्स इंडिया 2016 में ये है, जमुएन कास्मीर में प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत, गिरफतार किये गए परसेंस की संख्या में तीन गुना इजाफा हो गया, 2015 में द गिरफतार किया जाता है, जब परसासन को देखो ये लगता है, कि अगर ये परसन बाहर रहता है, तो कोई ना कोई लाइंड ओडर की प्रोब्लम क्रियेट हो सकती है, इसलिए प्रिवेंशन के तोर पर लाइंड ओडर की प्रोब्लम को एवोर्ड करने के लिए इस परसन को गिरफतार कर लिया जाएं, preventive retention में देखो गिरफतारी होती है, person पर भीना किसी chance के, भीना trial के, और regular criminal justice procedures भी follow नहीं होते हैं, इसके बाद article में कहा जाता है, एक नई information add की गई है, इस बार prison statistics India 2016 की report में, क्या नई चीज एड़ की गई हैं, देखो CRPC का एक section है, section 436A, एक्जामपल की साइटा से बताता हूँ, ये section है क्या, मान लीजे कोई person है A, A पर चोरी करने का आरोप है, और jail में बंद है फिलाल A, जेल में बंद हुए A को 4 साल हो चुके हैं, जबकि देखो maximum सजा हो सकती हैं, चोरी करने के आरोप में 7 साल, यानि maximum सजा जितनी हो सकती हैं, आदे से भी ज़्यादा समय जो है वो बिता चुका है A, jail में, लेकिन case अभी चल रहा है, trial अभी चल रहा है, तो CRPC section 436A ये कहता है, ऐसे कैदियों को, ऐसे under trials को रिहा कर दिया जाएं, देखो, जिस crime के आरोप में वो बंद है, maximum सजा जितनी हो सकती हैं उस crime के आरोप में, अगर उससे आदी सजा वो काट चुके हैं, इस case में देखो, चोरी के आरोप में maximum सजा हो सकती है 7 साल, और ऐसे under trials को रिहा कर दिया जाएं, जब तक की case पर अंतिम फैसला नहीं आ जाता है, जब अंतिम फैसला आ जाएगा, और A पर आरोप सही साबित होता है, तो बाकी बची हुई सजा जो है, इस case में 3 साल A काटें, समझ रहे हो बात को, फिर से summarize कर देता हूं, यानि section 436A ये कहत जेल में वो काट चुके हैं, इवन ला कमिशन के द्वारा तो ये भी recommendation की गई थी, half के बजाए, one third का provision कर दिया जाएं, यानि maximum सजा चोरी के अरोप में हो सकती है, A को 7 साल, तो seven by third, अगर सजा काट चुका है A जेल में, तो उसे रिहा कर दिया जाएं, जब तक की अंतिम फ ये recommendation दी गई थी, ला कमिशन के द्वारा, देखो इस provision से समधित information एड की गई है, Prison Statistics India Report 2016 में ये अच्छी बात है, लेकिन ground reality जो है, वो अच्छी नहीं है, रिपोर्ट के अनुसार 2016 में 1557 under trials को पाया गया था, वो eligible है, इस provision के तहट जेल से चुटने के लिए, लेकिन उन में से सिरफ 939 under trials को छोड़ा गया, Amnesty India की research report ये कहती है, कि prison officials को इस section के बारे में पता ही नहीं होता, और पता होता है तो वो जान बूझ के छोड़ते नहीं under trials को इस prison, इस section के तहट, इसके बाद article में ये कहा जाता है, Prison Statistics India 2016 report ये भी mention नहीं करती, कि कितनी बार prison में widgets देखने को मिली, officials की, या फिर non-official widgets, for example, district magistrate, judges, social workers, या फिर researchers की, ये data देखो, इतना भी ज़्यादा disaggregated नहीं होता, इस data को असानी से compile किया जा सकता है, अगर ये data compile किया जाता है, तो हमें ये पता लग जाता है, कौन सी presence ऐसी है, जहां पर monitoring होती रहती है, और कौन सी presence ऐसी है, जहां जो officials हैं, जा नहीं पाते, तो इस data से फाइदा ये होगा, transparency आएगी, prisons के administration में, और ill treatment नहीं होगी, कैदियों की, क्योंकि prison officials को डर लगने लगेगा, कि कभी भी visit हो सकती है, hire officials की, magistrates की, judges की, या फिर social workers की, या फिर researchers की, अगला point report में ये कहता है, 2015 में, इंडिया की prisons में, 115 कैदियों की unnatural death हुई थी, जबकि देखो, 2016 में, ये आंकड़ा बढ़के हो गया, 231, अगर समय से में पे, hire officials की visits होती रहती हैं, prisons में, तो कैदियों की treatment अच्छे से होगी, और unnatural death के आंकड़े को कम किया जा सकता है, इवन देखो, rate of suicide जो है, वो भी भढ़ गया, जेलों में, 2015 में, 77 suicides हुए थे, जेलों में, जबकि 2016 में, 102 कैदियों ने suicide किया, जेलों में, तो suicide का जो आंकड़ा है, वो भी 28% बढ़ गया, National Human Rights Commission ने 2014 में ये कहा था, एवरेज तोर पर देखो, आल्मोस्ट 1.5 टाइमस संभावना ज़ादा है, जेल में बंद कैदि के suicide करने की, मतलब कोई परसन जेल से बाहर है, और कोई परसन जेल के अंदर बंद है, तो जो परसन जेल के अंदर बंद है, डेट गुना ज़ादा संभावना है suicide की, इसी से पता लगता है कि जेल में बंद जो कैदि हैं, काफ़ी सारे Mental Health Issues का सामना करते हैं, National Crime Record Bureau की रिपोर्ट ये कहती है, 2016 में 6,013 जो इंडिविजूल्स हैं, वो देखो Mental Illness से ग्रस्त हैं, रिपोर्ट वैसे देखो, ये नहीं मेंसन करती, कि जिन लोग का इलाज हुआ जेलों में, Mental Illness के लिए, क्या वो जेल में एंटर करने से पहले भी उनका इलाज चल रहा थ और जेल में आने के बाद उनकी जो Mental Illness है, वो और ज़दा बढ़ गई, या फिर जेल की कंडिशन्स ही ऐसी हैं, जिनकी वज़े से जेल में उनको Mental Illness हुई, तो यहां पर और ज़दा रिपोर्ट, और ज़दा डेटा प्रोवाइड करने के आउ सकता है, रिपोर्ट को, रि 16 की रिपोर्ट कहती है, 21,650 प्रिजनर्स के लिए एक Mental Health Professional है, और सिरफ 6 स्टेट्स और एक Union Territory में Psychologist या फिर Psychiatrist हैं, जबकि 3 बड़े स्टेट्स उडिशा, उत्रपरदेश और मद्परदेश, इन स्टेट्स में सबसे जादा प्रिजनर्स हैं, Mental Illness के, लेकिन यहां पे एक भी Psychologist या फिर Psychiatrist नहीं हैं, तो यह सारे points सामने रखने के बाद, आर्टिकल में लांश्ट में कहा जाता है, देखो proper information होगी, तब ही तो debate हो पाएगी ना, तब ही तो prisons की जो conditions हैं, वो improve हो पाएगी, लेकिन जो यह prison statistics India reports जारी होती हैं, information काफी सारी छुपा ली जाती है, काफी सारी information दी नहीं जाती है, तो फिर कैसे debate होगी, कैसे समवाद होगा, कैसे prisons की जो conditions हैं, वो improve हो सकेंगी, तो यह पूरा आर्टिकल हमने डिसकुस किया, Prison Statistics India report 2016 के बारे में चलते हैं आगे, तो इस discussion में फिलाल इतना ही है, thank you, thank you very much for discussion. अच्चर जी के जाती हैं, चितना है की जाओ एकिorryस हैं आगे, हैं इसन ग्रूपला द Acceptance 어떻, एक्षजर तो दौते हैं एक जाती हैं, कैसे समय कती हैं, छ हैं चो आटे जैविकले किए शुथिकलन बाह तो ऊ懼 सकता हैं, एक पर सरार हैं, कैसे सम्चरीश का जबूइकले तो